हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome to exam master channel. और फाइनली पेपर आ चुका है ये बाल विकास और शिक्षण विधि का। जी हाँ, ये वही पेपर है 28 नवंबर वाला जो आज आपने सुबह दिया है प्राथमिक स्तर का। पहला क्वेश्चन है, अब इसको ज़रा सॉल्व कर लेते हैं, देख लेते हैं जिन लोगों ने पेपर दिया। खैर इसका कोई मतलब नहीं है, पेपर रद्द हो गया है, लेकिन फिर भी मन में ये रहता है कि चलो एक बार पेपर सॉल्व करके देख लिया जाए। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, पहला क्वेश्चन मानसिक उद्वेलन विधि के प्रतिपादक कौन है? तो ये ब्रेन स्टॉर्मिंग मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया था, ऑसबर्न इनके प्रतिपादक है। जॉन डीवी, आपको पता है कि जॉन डीवी किलपैट्रिक के गुरु थे, है ना। डेविड आसुबेल और मैडम हरलॉक इनकी परिभाषा में ज़्यादातर आते हैं, लेकिन मानसिक उद्वेलन ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है ऑसबर्न। तो ये क्वेश्चन एक हो गया। इसके बाद दूसरे क्वेश्चन की तरफ देखिए, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, ये कल रात में ही मैंने आपको बताया था। टैट थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट, ये कल रात का ही जो है वो है, ये मैं तीन चार बार आपको पढ़ा चुका हूँ, क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा कि UPTET प्रीवियस ईयर पेपर में ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है। अब इसके प्रतिपादक कौन है? मोर्गन एंड मरे, तो ये दूसरा वाला विकल्प सही होगा, दोनों है ना, दूसरा वाला। सृजनात्मक चिंतन की पहली अवस्था, तो जब भी आप कभी सृजनात्मक चिंतन यानी थिंकिंग टॉपिक पढ़ेंगे तो सबसे पहले मैंने आपको बताया है कि आयोजन, इसे अंग्रेजी में अगर आप पढ़ते प्रिपरेशन तो आप तुरंत समझ जाते कि थिंकिंग का जो फर्स्ट स्टेज है वो होता है प्रिपरेशन। उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादक किसने किया था? तो उद्दीपक अनुक्रिया ये भी कल मैंने आपको बताया था, ये थॉर्नडाइक का है। सबसे पहला लेक्चर हमारा जो है कोर्स का वो यहीं से शुरू हुई होता है अधिगम का। अधिगम मैं जब भी पढ़ाता हूं तो सबसे पहले आपको थॉर्नडाइक पढ़ाता हूं, और इसमें स्टिमुलस रिस्पॉन्स या एसआर थियरी इसी को कहा जाता है, ठीक है। तो केवल पहला विकल्प यहाँ पर सही होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन से कारक हैं जो अधिगम को प्रभावित करते हैं? तो अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक में व्यक्तिगत कारक, सामाजिक कारक, वातावरण संबंधित कारक, ऑल ऑफ द अबव लगा दीजिए, ठीक है। इसमें आपका ऑल ऑफ द अबव लग जाएगा। क्लियर सब लोगों को एकदम मेरा जो है बढ़िया इंटेंशन रहा, पेपर अच्छा खासा हुआ आप लोगों का, लेकिन अब रिजल्ट का कोई मतलब नहीं है। बहुबुद्धि सिद्धांत ये किसने दिया था? तो गार्डनर का बहुबुद्धि, सात प्रकार की बुद्धि, ये भी कल मैंने आपको पढ़ाया था अच्छे से। स्पीयरमैन, स्पीयरमैन <clears throat> का द्विकारक सिद्धांत, तो जितने सिद्धांत थे लगभग मैंने आपको चौहत्तर सिद्धांत बताए थे, उन्हीं चौहत्तर सिद्धांत में से ये सारे सिद्धांत आ गए। स्पीयरमैन का क्या था? स्पीयरमैन का था टू फैक्टर थियरी, जीएस, इसकी मैंने ट्रिक भी बताई थी आपको, जनरल और स्पेशल इंटेलिजेंस कभी-कभी नाम पूछ लेता है। प्रोजेक्ट विधि किससे संबंधित है? तो प्रोजेक्ट मेथड है भैया किलपैट्रिक चाचा का, ये मैंने आपको बताया था। पाठ योजना में छात्र के पूर्व अधिगम से संबंधित है क्या? तो अधिगम से संबंधित है भैया प्रस्तावना प्रश्न है ना, माइक्रो टीचिंग में आप लोग प्रस्तावना बना के ले जाते हो। गलत वाक्य को चुनिए, तो छात्र सबसे अच्छा नियंत्रित वातावरण में सीखते हैं, ये इसका गलत वाक्य होगा, ठीक है। संविधान के किस संशोधन में शिक्षा के अधिकार पर बल दिया गया? तो ये छियासीवां संशोधन था, शिक्षा के अधिकार पर बल दिया गया। शिक्षण के कार्य सम्मिलित हैं, तो शिक्षण के कार्य सम्मिलित हैं भैया, एक चीज देख लीजिए, मूल्यांकन, उपचारात्मक, निदानात्मक, ये आपका ऑल ऑफ the above बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ऑल ऑफ the above. इसके बाद शिक्षण सबसे कम प्रभावशाली कब होगा? तो जब शिक्षक एकाधिकारवादी होगा, विद्यार्थी निष्क्रिय, केवल लिखने पर बल, ये तो बहुत आसान था, उपर्युक्त सभी लगा दीजिए। भाषा रूपांतरण का सिद्धांत किसने दिया, यानी ट्रांसफॉर्मेशनल ग्रामर। तो जब मैंने आपसे बताया था कि जब हम पढ़ते हैं सामाजिक विकास, तो सामाजिक विकास में वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग का नैतिक और चॉम्स्की का भाषा, तो ये चॉम्स्की के भाषा रूपांतरण से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो चॉम्स्की मैं आपको ऑलरेडी पढ़ाया था, ये क्वेश्चन वहां से आया है। शारीरिक गठन के संदर्भ में, तो अभी मैंने व्यक्तित्व भी कल ही आपको पढ़ाया था, पर्सनालिटी, तो मेसोफॉर्मिक, एक्टोफॉर्मिक और एंडोफॉर्मिक है, है ना, शारीरिक गठन के आधार पर, लेकिन एंटोगोनिस्टिक नहीं है, ये याद रखिएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से अभिप्रेरणा के घटकों की पहचान करिए, तो अभिप्रेरणा के घटक ये सारे हैं, आवश्यकता, अंतर्नोद और प्रोत्साहन। मनोविश्लेषण सिद्धांत के प्रतिपादक, कितना आसान क्वेश्चन, मैंने बताया था, इसका सन भी बताया था, सिगमंड फ्रायड सन 1900 में, और ये कल की ही आठ बजे वाली क्लास में आप लोगों ने पढ़ा था। निम्नलिखित में से कौन स्किनर द्वारा प्रतिपादित अधिगम के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो स्किनर, अब जैसा मैंने ये बताया, ये थॉर्नडाइक का है, त्रुटियों के माध्यम से सीखना, ट्रायल एंड एरर थियरी, प्रयत्न और भूल थियरी, है ना, तो ये तीसरा वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। विभिन्न योग्यताओं और रुचियों वाले विद्यार्थी हेतु कौन सा मूल्यांकन सबसे ज़्यादा उपयोगी होगा? तो ये सीसीई के बारे में मैं भर भर के आपको कहता हूँ कि कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, जब हम उसके सारे क्षेत्रों का मूल्यांकन करेंगे तभी वो सही मूल्यांकन होगा। निम्नलिखित में से कौन सा अनुदेशनात्मक उद्देश्यों से संबंधित ब्लूम के वर्गीकरण के संज्ञानात्मक पक्ष से संबंधित नहीं है? तो ब्लूम का जो संज्ञानात्मक पक्ष है इससे कौन सा संबंधित नहीं है? ज्ञान, अवबोध, चरित्र निर्माण और विश्लेषण, ये चार ऑप्शन हैं। तो ब्लूम की जब आप टेक्सोनॉमी पढ़ेंगे, यहाँ पर ब्लूम वाला क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, इसमें चरित्र निर्माण नहीं आता, ज्ञान, अवबोध और विश्लेषण आता है, ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक उद्देश्य, ठीक है, लेकिन चरित्र निर्माण नहीं आता। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण का स्तर नहीं है? तो शिक्षण का स्तर निम्नलिखित में से पूछा है आपसे कौन सा, तो अभिप्रेरणा का स्तर तो है, लेकिन प्रत्यावर्ती स्तर नहीं होगा, प्रत्यावर्ती स्तर उल्टा हो जाता है, है ना, तो शिक्षण का उस स्तर लेवल कभी उल्टा नहीं होता। विकास के मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो मनोसामाजिक मैं आपको बता चुका हूं कि मनोसामाजिक, देखिए थॉर्नडाइक का क्या था, थॉर्नडाइक का था आपका वो स्टिमुलस रिस्पांस, स्किनर का ऑपरेंट कंडीशनिंग था। अब हार्लॉक और एरिक एरिक्सन बचते हैं आपके मनोसामाजिक में, तो मनोसामाजिक सिद्धांत में एरिक्सन को लगा दीजिए, पहला विकल्प यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा थॉर्नडाइक द्वारा सुझाया गया अधिगम का मुख्य नियम नहीं है? तो अधिगम के तीन मुख्य नियम कल भी मैंने आपको बताए थे, इसमें जो है अभिवृत्ति का नियम ये अधिगम के मुख्य नियमों में नहीं आएगा। अभ्यास, प्रभाव और तत्परता आता है। कोहलर तथा कोफका के अनुसार सीखना क्या होता है? तो according to Kohler and Koffka सीखना जो है वो सूझ के द्वारा होता है, ठीक है। प्रयास थॉर्नडाइक ने बताया है, अभ्यास और प्रयास अनुकरण है ना। सामाजिक निर्माणवाद के जनक कौन थे? सामाजिक निर्माणवाद सोशल क्या है? सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म, इसे अंग्रेजी में जब आप समझेंगे सामाजिक निर्माणवाद का नियम, तो वाइगोत्स्की, नेवाक, पियाजे और ग्लॉसर फ्लेड है ना। क्वेश्चन नंबर 25, तो इसका आंसर जो है क्या हो सकता है? एक सेकंड रुकिएगा। वाइगोत्स्की, नेवाक, जिन पियाजे तो संज्ञानात्मक विकास के थे, है ना। सामाजिक विकासवाद की अगर हम बात करें तो ये वाइगोत्स्की का सामाजिक अधिगम आपने पढ़ा होगा, तुक्का भी लगाएंगे तो वाइगोत्स्की ही लगा के आएंगे, क्योंकि सामाजिक सांस्कृतिक प्रतिमान ये मैंने आपको कल बताया था। कौन विकास की विशेषता नहीं है? डेवलपमेंट की विशेषता क्या नहीं है? तो ये दिशात्मक होता है, संचयी होता है, विशिष्ट होता है, लेकिन अनियंत्रित और स्वतंत्र होना तो ये नहीं है। हेरिडिटरी जीनियस, इसके लेखक कौन है? तो हेरिडिटरी जीनियस के लेखक हैं आपके कौन? गाल्टन चाचा हैं, ये एकदम सही जवाब होगा। इसको तो आपने भर भर के पढ़ा है। गाल्टन ने इंडिविजुअल डिफरेंसेस का कॉन्सेप्ट दिया था। संज्ञानात्मक संप्राप्ति का न्यूनतम स्तर क्या है? तो संज्ञानात्मक संप्राप्ति जिसे आप कॉग्निटिव अचीवमेंट कहते हैं, इसका न्यूनतम स्तर क्या होगा? इसका न्यूनतम स्तर होगा ज्ञान। इसके बाद अनुप्रयोग, बोध और मूल्यांकन, ये उससे उच्च स्तर की चीजें हैं। सोचिए, सूक्ष्म शिक्षण का अंतिम सोपान क्या है? यानी जब माइक्रो टीचिंग आप करते हो तो सबसे लास्ट का सोपान क्या है सूक्ष्म शिक्षण का? तो पुनः प्रतिपुष्टि देना, ये सबसे लास्ट में हम करते हैं। और आखिरी क्वेश्चन होगा बाल विकास का। गिलफर्ड के अनुसार अपसारी चिंतन में, अपसारी यानी सृजनात्मक चिंतन में क्या आवश्यक है? तो गिलफर्ड भी मैंने आपको पढ़ाया है। गिलफर्ड के हिसाब से जो अपसारी चिंतन है उसमें क्या चीज़ ज़रूरी है? तो सही जवाब होगा विचारों की प्रवाहता, ठीक है, विचारों की प्रवाहता, ये आपका सही जवाब होगा। तो चलिए, ये था आपका क्या UPTET का जो लीक वाला प्रश्न पत्र है उसका ओरिजिनल कॉपी जो बच्चों को दी गई थी, है ना। अब जिनके पास इसका पेपर आ गया होगा वो मिला लेंगे, देख लेंगे। बाकी काफ़ी कुछ exammaster से पढ़ाया हुआ आया है। अगर आप SUPERTET की या UPTET की हार्ड कॉपी नोट्स घर मंगाना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे पर तुरंत संपर्क कर लो। इस व्हाट्सएप नंबर पर आपको ऑनलाइन क्लासेस भी मिल जाएंगी जिनका UPTET तैयार नहीं है।
और इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि इस पर आपको जो है ये छब्बीस चौहत्तर बानवे है, ये याद रखिएगा, नहीं तो आप लोग गलत कर दें, ठीक है। मैं फिर से नंबर लिख दे रहा हूँ, nine four five two two six seven four nine two. और आप खुद देख सकते हैं कि मेरा पढ़ाया हुआ कितना फंसा है। तो इसे कहते हैं कि जब आप सिलेबस को कंप्लीट टॉपिक वाइज पढ़ लेते हो तो चीज़ें फिर बाहर से नहीं आती हैं। उस कॉन्सेप्ट से कोई भी क्वेश्चन पूछ ले तो आप जो है बता पाओगे। तो चलिए नाम और जिला का नाम लिख करके भेजिए और जुड़ जाइए हमारे साथ exam Master फैमिली से, और सफलता की चाबी आपके हाथ में होगी। Thank you so much.